हाँ, इस टॉपिक पर हमने एक वीडियो बनाई है, वो वीडियो यूट्यूब पे ट्रेंड कर रही है। लगभग पांच लाख से भी ज्यादा व्यूज पिछले दस दिन के अंदर हो गए हैं। सबसे जबरदस्त बात यह है देखने को मिल रही है कि वहां पे जो कमेंट्स आए हैं, लगभग अठारह सौ से भी ज्यादा कमेंट्स आए हैं। उसी कमेंट्स को लेकर हम एक इस वीडियो को बना रहे हैं। अठारह सौ प्लस कमेंट्स में लगभग सत्रह सौ ऐसे कमेंट्स हैं जो कि नेगेटिव हैं, जो कि अनाप शनाप की बातें चल रही हैं, जो कि निंदा कर रही हैं किसी भी या IAS की परीक्षा की, UPSC की निंदा हो रही है, या फिर LateREntry की निंदा हो रही है, या प्रक्रिया की निंदा हो रही है। तो ये जो वीडियो है कि भाई बिना IAS की परीक्षा दिए बन गए सीनियर IAS ऑफिसर, आज इस वीडियो में पड़ताल की गई है पूरी कि कैसे एक व्यक्ति बिना किसी एग्जाम के IAS ऑफिसर बन सकता है, ठीक है, उसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आप देखिएगा कैसे कमेंट्स आए हैं, उन कमेंट्स को भी मैं आपके सामने रखूंगा। मैं बहुत सम्मान और इज्जत करता हूं उन सभी लोगों की जिन्होंने अपने व्यूज रखे हैं, लेकिन एक बार इस वीडियो को अगर आप देखते हैं तो शायद एंड में आपको एक बहुत ही सहज और बहुत अच्छी जानकारी मिल सकती है कि किसी भी टॉपिक को हमको अपने FOR और AGAINST से दूर हट के थोड़ा सा सोचना चाहिए फैक्ट्स और फिगर्स के साथ, ठीक है। चलिए, ये एक बैड चॉइस है या गुड चॉइस है, आप भी बन सकते हैं भाई। LateREntry पर इतने सारे कमेंट्स और आप भी भाई बन सकते हैं। इसका जवाब हां है कि आप बिना UPSC का एग्जाम दिए एक क्या बन सकते हैं, IAS, मतलब सीनियर IAS ऑफिसर, IAS में भी सीनियर IAS ऑफिसर आप बन सकते हैं, ठीक है। So how to become IAS without giving UPSC exam, इसका भी जवाब है। क्या ये गुड डिसीजन है, क्या ये बैड डिसीजन है, ठीक, दोनों दोनों अपने अपनी तरफ पे डिपेंड करता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप भी UPSC की तैयारी अगर मतलब LateREntry के लिए आप एलिजिबल हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन उसके लिए इस वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा और उन सभी लोगों को शेयर करिएगा जिनको जरा सा भी डाउट है, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम ये समझ लें कि भाई आखिर ये back door entry होती क्या है, ये LateREntry होती क्या है। दोस्तों, LateREntry ये एक ऐसी प्रक्रिया है जो एक सामान्य सरकार दूसरे दरवाजे से लेकर आती है, मुख्य दरवाजे से नहीं, मतलब दूसरे तरीके से लेकर आती है और सरकार में उसको एक अच्छी पोजीशन देती है ताकि वो कुछ किसी भी डिपार्टमेंट का काम का नियंत्रण दे सके। अब कई लोग सवाल करते हैं कि back door entry क्या ये सही है, क्या इनका एग्जाम नहीं होना चाहिए, क्या ये लोग इतने योग्य हैं कि भाई UPSC जैसी इतनी टफ परीक्षा है तो वो पास करके जा रहे हैं, है ना। तो कई सारे सवाल हैं। तो back door entry पे UPSC IAS क्या सही बात है, गलत बात है, गुड डिसीजन है, बैड डिसीजन है, ये सब हम समझेंगे, है ना। लेकिन कमेंट्स पढ़ते हैं। अब कमेंट्स में क्या लिखा है, सबसे पहले ये देखिए, एक कमेंट यहां पे मेंशन किया गया है, जब IAS की कमी होती है तो IAS की सीटें बढ़ानी चाहिए। इस पे हम चर्चा करेंगे। बहुत ही अच्छी बात इन्होंने लिखी है, ये point number one, very good statement जिन्होंने भी लिखा है मयूर घोरसे। कई सारे स्टूडेंट्स का ये दर्द सामने आ रहा है कि भाई LateRentry के थ्रू, LateRentry एक अच्छा इनिशिएटिव है, लेकिन LateRentry के थ्रू क्वालिटी ढूंढ रहे हैं, जबकि इतनी तैयारी करके UPSC एस्पिरेंट्स जो है वो एग्जाम देते हैं, प्री देते हैं, नौ मेंस का पेपर देते हैं, फिर इंटरव्यू देते हैं, फिर उसके बाद फाउंडेशन बैच लबासना में भी होता है, फिर डीएम बनते हैं। मतलब क्या उस प्रोसेस में सरकार को क्वालिटी नहीं दिख रही है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। दूसरी चीज ये है कि लोग कह रहे हैं कि इतनी मेहनत हम कर रहे हैं IAS एग्जाम देने के लिए और आप खैरात में बांट रहे हैं सीटें। ठीक है, ये देखिए, जांच होनी चाहिए, कड़ी जांच होनी चाहिए, राजा कुछ भी गुनाह करे वो गुनाह नहीं होता, ऐसे कमेंट्स आए हैं। बधाई हो स्वर्णों के लिए। ये दूसरा मुद्दा यहां पर है कि रिजर्वेशन का, बहुत लोगों ने ये ऐसा लगा है कि भाई ये रिजर्वेशन का मुद्दा है, जितने भी लोग भी आए हैं जनरल कैटेगरी के रिजर्वेशन हो गए हैं तो जनरल कैटेगरी के वाह वाह है, है ना। इस पे भी हम बात करेंगे अभी। मोदी है तो मुमकिन है, ठीक। Legal action should be taken, legal action की बात हो रही है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। साथ ही साथ और एक क्या है, जनरल कास्ट के लोगों को बधाई, मतलब बैन करो इस लिटरल, LateRentry को, जनरल कास्ट के लोगों के लिए बधाई भाई। नाउ सीजेआई में ban lateral entry of IAS officer for wrong decision to be taken. अब सही डिसीजन है या गलत है, आप इस वीडियो तक रहिएगा। ये देश पतन की ओर जा रहा है। It's unfair for those who are preparing so hard for this examination. ये सारी बातें अभी हम चर्चा करेंगे। ये देखिए, this is a good step. कुछ लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग एक्सेप्ट भी कर रहे हैं कि अच्छा फैसला है, बट एक्सपर्टीज रिलेटेड। अमीरों के बेटे को बधाई हो, वाह क्या सरकार है अब तो। मतलब ये सारे के सारे जो कमेंट्स हैं वो हमारा यूथ है भाई, और हमारा यूथ मैं नहीं देख सकता गलत डायरेक्शन में जाए, क्योंकि मुझे इस कंपनी को बहुत फिक्र है हमारे इस यूथ की, क्योंकि ये यूथ जो है वो अगले 20 सालों के अंदर भारत बदल सकता है, एक शानदार भारत बना सकता है, और ऐसा भारत नहीं चाहिए हमें जो कि फैक्ट्स और फिगर्स के साथ बात ना करे। तो आज इस वीडियो में वो बात होगी, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये है हमारा भारत, ठीक, और ये UPSC. भारत में UPSC का जो परीक्षा है वो आज से तो है नहीं, अंग्रेजों के टाइम से 1855 में अंग्रेजों ने भाई शुरू किया था इस मामले को, और आजादी के बाद से सरदार पटेल लेकर आए थे, जैसे कि कल हमने देखा CivilServices डे था, राइट। लेकिन ये जो प्रक्रिया है LateRentry की, ये सिर्फ यही नहीं है, ब्रिटेन में है, यूएस में है, अदर कंट्रीज में भी है LateREntry. लगभग हर डेमोक्रेटिक लोकतांत्रिक देश में, सॉवरेन देश में होती होती है। वो देश जो कि ग्रो करना चाहते हैं, ठीक है, डेवलप करना चाहते हैं, उनमें LateREntry है। अब यूएस में क्या है, फॉर एग्जांपल इस साइड यूएस है अपना, ठीक, यूएस में स्पॉइल सिस्टम के नाम से जाना जाता है। लगभग हर साल, हर दो साल पे या जब सरकार चेंज होती है, चार हजार, अड़तीस सौ, चार हजार वैकेंसीज जो होती हैं वो यूएस में वो LateREntry के थ्रू आती हैं। जब भी नई सरकारें चेंज होती हैं तो ये जितने भी, अ, अ, पोस्ट निर्धारक होते हैं वो सब चेंज हो जाते हैं और सब अलग-अलग डोमेन से आते हैं। साइमल्टेनियसली यूके इधर है, यूके में भी इसको किया जाता है। यूके में एक टर्म यूज किया जाता है पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी, मतलब कि जितने लोग पॉलिटिक्स के क्षेत्र से होंगे उतने लोग मतलब प्राइवेट क्षेत्र से भी होंगे और एक्सपर्टीज का मामला रहेगा तो गाड़ी अच्छे से बढ़ेगी, एक अच्छी डिबेट होगी। किसी भी पॉलिसी को एक, अ, private sector के नजरिए से, पब्लिक सेक्टर के नजरिए से हम देख सकते हैं। भारत में भी कुछ ऐसा है। भारत में भी LateREntry कोई नई बात नहीं है, आज से नहीं है। भारत में LateREntry शुरू से चलती आ रही है, ठीक है, नेहरू जी के टाइम से चलती आ रही है। अ, जो हमारे, अ, प्राइम मिनिस्टर थे, अ, इंदिरा गांधी के टाइम से चलती आ रही है, उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री के टाइम से चलती आ रही है, राजीव गांधी के टाइम से चलती आ रही है, सोनिया गांधी, और फिर उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी, फिर मनमोहन सिंह, फिर मोदी जी। ये कोई नया नहीं है। हाँ, नया अब ये बना है कि इस 2021 से इसको इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया गया है। बोले तो मतलब कि इसको एक प्रोसेस में डाल दिया गया है। पहले क्या होता था कि कोई भी किसी को लगा कि फलाने जो हैं वो किसी बड़ी प्राइवेट कंपनी में as a director, managing director अब रिटायर हो रहे हैं, तो चलो भाई इनको बना देते हैं, हम अपने सरकार में कोई रोल दे देते हैं, उसकी बात हम करेंगे अभी, ठीक है। लेकिन अब इंस्टीट्यूशनलाइज हो रहा है, पहले नहीं था, ठीक। अगली इमेज जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, इसमें आपको जान के ये हैरानी होगी कि ये जो नोन फेसेस आप देखते हैं ये LateREntry से ही आए हैं हमारे भारतीय सरकार में। श्री पीएम रह चुके हैं कौन? डॉक्टर मनमोहन सिंह जी। ये अपॉइंट हुए थे as a chief economic adviser 1972 में, और ठीक चार साल बाद 1976 में इनको एक मंत्रालय दे दिया था, सेक्रेटरी बन गए थे फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर। समझ रहे हैं आप, सबसे बड़ी पद होती है, अ, एक IAS ऑफिसर के डोमेन में, उसके बाद फिर मंत्री ही बनते हैं। आई बात समझ में? मोंटेक सिंह अहलूवालिया ये इकोनॉमिस्ट थे, ठीक है, अर्थशास्त्र का भारी भरकम ज्ञान, ठीक। उसके बाद ये अपॉइंट हुए इकोनॉमिक एडवाइजर 1979, ठीक जब मनमोहन जी को चीफ सेक्रेटरी बनाया गया था तो ये इकोनॉमिक एडवाइजर बने थे, ठीक। उसके बाद member of planning commission deputy person भी रहे हैं, deputy chairperson of member of planning commission, जो हमारा NITI Aayog जो अभी 2014 के बाद से बना है। विजय केलकर जी, कौन नहीं जानता इनको, ये फाइनेंस सेक्रेटरी रह चुके हैं 1998, लेटर अपॉइंटेड एट पेट्रोलियम और नेचुरल गैस सेक्रेटरी। जब मनमोहन जी आगे बढ़ गए थे जीवन में तो उनकी जगह पर ये आए थे, ठीक है, आई बात समझ में। अब आगे आते हैं, आपने बिमल जलान सर का नाम सुना होगा। बिमल जलान सर अपॉइंट किए गए थे फाइनेंस सेक्रेटरी 1991 में, ठीक है। अब ये 1998 में किए गए थे विजय केलकर जी, ये 1991 में किए गए थे, इनके बाद विजय केलकर आए हैं। Rakesh Mohan deputy governor of RBI रह चुके हैं, नोन फेस है आपका, ये भी Lateral Entry के थ्रू आए हैं। Ram Vinay Sahi appointed power secretary 2002 में, ये भी Lateral Entry. ये तो हो गए वो लोग जो कि एक्सपर्ट थे अपने फील्ड में, ठीक है। ये नीचे देखिए, रूसी मोदी को आप पता नहीं सुना होगा नहीं नाम सुना होगा, टाटा स्टील के चेयरपर्सन रहे हैं, रिटायर्ड हो गए थे 2003 में। उसके बाद इनको भारत सरकार चेयरपर्सन बनाई थी एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस का, भारत सरकार, ठीक। और इनको तो आप सभी जानते होंगे, वर्गीस कुरियन, जो हमारे फादर ऑफ मिल्क रेवोल्यूशन कहते हैं, दूध के जो रेवोल्यूशन उसका जनक कहते हैं। इनका उठना बैठना ही था मोरारजी देसाई के साथ, इनका उठना बैठना था प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी के साथ, इंदिरा गांधी के साथ। इनको बनाया गया था एनडीडीबी का चेयरपर्सन, यानी कि national dairy of development board, national dairy development board का इनको चेयरमैन बनाया गया था भारत सरकार के अंदर। अब आप मुझसे यह पूछेंगे कि सर क्यों बनाया गया था, आखिर क्यों, और कोई नहीं था और कोई योग्य व्यक्ति नहीं था? तो मैं आपसे यह पूछ रहा हूं, ये लोग जो हैं ये क्या आपको कम योग्य दिखते हैं? दुनिया की सबसे बेस्ट यूनिवर्सिटीज में इन्होंने पढ़ाई की, इकोनॉमिक्स की डिग्री हासिल की। ये शख्स जो हैं वो आपके भारत में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन इन्होंने स्टार्ट करवाया था। अगर ये दिमाग नहीं देते, अगर ये नहीं करते तो भारत हमारी इतना ग्रो नहीं करता, फॉरेन इन्वेस्टमेंट इतनी नहीं आती। अभी हम जो भारत पे नाज करते हैं वो भारत शायद पीछे होता।
बहुत योग्य व्यक्ति थे ये सारे के सारे, बहुत ज्यादा पढ़े लिखे, सब लोगों ने एमफिल, पीएचडी और कम से कम 15-15, 20-20 साल के एक्सपीरियंसेस एक ही डोमेन में था। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहां पे यह है, ये सारे लोग 80% फाइनेंस या फिर इकोनॉमिक, इकोनॉमिस्ट रहे हैं। और आपको पता ही है UPSC का जो एग्जाम है CivilServices का, वो एक जनरलिस्ट अप्रोच होता है, इसमें कोई स्पेसिफिक नहीं होता है। अभी, अ, राकेश कोटैच, अ, मुझे याद नहीं आ रहा है, जो आयुष, अ, मंत्रालय है उसमें सेक्रेटरी हैं, और वो क्या है, डॉक्टर हैं आयुर्वेदा के। तो उनको अपने क्षेत्र में बहुत धांसू नॉलेज है, बहुत सॉलिड तोड़ू नॉलेज है एकदम, तो क्यों नहीं बनेंगे। और जब आपसे कहा गया है इस वीडियो में कि आप भी बन सकते हैं एक सीनियर रैंक के IAS ऑफिसर, तो अगर आपके पास ऐसी, ऐसी खूबियां हैं, ऐसे रिसर्च और एनालिस्ट आपका दिमाग है, अगर आपने कोई ऐसा अचीव किया है तो आप भी बन सकते हैं। क्या सीनियर पोस्ट पे आप जा सकते हैं। तो ये तो कहना गलत है कि हम नहीं बन सकते बिना UPSC क्रैक किए हुए, हम बन सकते हैं, लेकिन इसके भी अपने प्रॉस एंड कॉन्स हैं। अब ये लोग डीएम तो बन नहीं पाएंगे, और यू IAS के जो क्षेत्र है, IAS का जो पूरा का पूरा सर्विस है, डीएम उसकी एंट्री लेवल की जॉब है। डीएम बहुत छोटी सी जॉब है उसके लिए, लेकिन डीएम एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, कलेक्टर या फिर हम एसपी रैंक का भी कह रहे हैं, तो ये एक ऐसी जॉब है जहां पे आप लोगों से मिलते हो। आप, आप 12 लाख, 6 लाख, 10 लाख, 15 लाख के डिस्ट्रिक्ट में आप एक रहते हो, आप लोगों से मिलते हो, वो चार्म इन लोगों को नहीं मिलेगा, वो चार्म इनको नहीं मिलेगा, वो कनेक्शन इन लोगों को नहीं मिलेगा, वो कंटेंटमेंट इन लोगों को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये डायरेक्ट ऊपर से आए हैं और वो एक डिपार्टमेंट दे दिया गया है इनको। दोस्तों IAS ऑफिसर एक, अ, जनरलिस्ट अप्रोच अपनाता है, आईपीएस ऑफिसर, आईआरएस ऑफिसर एक जनरलिस्ट अप्रोच अपनाता है, और यही उसकी परीक्षा है कि किसी भी सिचुएशन में किसी भी सरकार के, अ, ऑफिसर्स के साथ वो साठ-गांठ बैठाता है, एक लीडर की तरह काम करता है, एक पक्का लीडर की तरह काम करता है एक IAS ऑफिसर। उसको ऐसे लोग चाहिए, स्पेशलाइज्ड लोग चाहिए अपने अपने फील्ड में, अपने, अ, डोमेन में, जो कि बिल्कुल सॉलिड, सॉलिड रिसर्च एनालिस्ट करके पॉलिसी बनाएं जनता के लिए। भाई तब जब ये लोग बनाएंगे तभी तो आपको जॉब मिलेगी, तभी तो आपकी स्कीम्स, आपके पॉलिसीज आएंगे। अगर इन्होंने एलपीजी रिफॉर्म नहीं ले आए होता, मार्केट खुली नहीं होती, तो आज एप्पल का स्टोर मुंबई में, दिल्ली में नहीं खुला होता। जब एप्पल का स्टोर खुला है तो कितने लोगों को नौकरियां दी जा रही हैं वहां पे, कितने लोगों का इकोनॉमी डेवलप हुई ना।
तो इस तरीके से एक्सपर्ट हैं और दुनिया कितनी तेजी से बदल रही है। अगर आपकी एज 25 साल होगी तो आपको पता हो गया होगा कि भाई 25 या 30 साल, तो आपको पता होगा कि आज से 15 साल पहले की क्या दुनिया थी। इंटरनेट पे कोई खास जोर नहीं था, यातायात नॉर्मल चल रहे थे, सड़कें वैसे ही खराब थी, एयर में 1 2 3 एयर चल रहे थे, ट्रेनें की हालत वैसी ही थी। आज का समय बहुत ही एडवांस हो चुका है और इस एडवांस समय में हमें क्या चाहिए? एक स्पेशलिस्ट और अप्रोच करने वाले ऐसे व्यक्ति चाहिए जो हमारे भारत सरकार के साथ काम करें और आगे बढ़ें। ठीक है, डेफिनेटली IAS ऑफिसर्स चाहिए ही चाहिए हमें। यह बात समझ में आ गई? ठीक, अब आपको यहां पे बताते हैं कि भाई जर्नलिस्ट वर्सेस स्पेशलिस्ट का जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है वो बेसिकली क्या है। ठीक, आपने स्पेशलिस्ट का एग्जाम्पल देख लिया, जितने भी मैंने आपको दिखाए हैं इससे पहले वो लोग स्पेशलिस्ट थे अपने अपने डोमेन में, यानी कि डोमेन एक्सपर्ट होना चाहिए। अब आने वाले टाइम पे ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई बहुत चल रहा है, right? Artificial intelligence, cyber security, ठीक है। अब इसके लिए आप जो UPSC की तैयारी कर रहे हैं उसमें तो नहीं बताया गया ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो खैर साइंस एंड टेक में छोटा सा पार्ट है, है? उसके बाद साइबर सिक्योरिटी छोटा सा पार्ट है, डिजास्टर मैनेजमेंट छोटा सा पार्ट है। तो कैसे होगा? आपको चाहिए होगा ना। नॉर्मली जब क्राइम डिपार्टमेंट है हमारा, क्राइम ब्यूरो जो है हमारा, हर शहर के पुलिस विभाग में या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव विभाग में बाहर से लोगों को अपॉइंट किया जाता है। अपॉइंट मतलब नौकरी पर रखा जाता है, जो लोग साइबर में काम करते हैं, जिनको एआई की नॉलेज हो, है ना, रखा ही जाता है। और ये आज से नहीं, हमेशा चला आ रहा है। अब किया क्या गया है, Lateral Entry के थ्रू इन्हीं लोगों को रेगुलेट करने के लिए, कुछ अच्छी चीजों को बताने के लिए, इनके ऊपर एक बॉडी को हेड करने के लिए बाहर से बंदा बुला दिया गया है। ठीक, आई बात समझ में? मतलब कि जो private sector के लोग हैं वो भी इसमें आ सकते हैं अगर वो अपने काम में महारत हासिल किए हों, है ना। Verghese Kurien, Padmashri, Padma Bhushan, Padma Vibhushan, Magsaysay award, what not, क्या क्या नहीं मिला है उनको। क्या वो योग्य नहीं है Lateral Entry के लिए, भारत के लिए काम करने के लिए? क्योंकि जब किसी व्यक्ति को या फिर किसी आइडिया को या फिर किसी एक एग्जाम्पल को भारत सरकार जब अप्रोच करती है ना, तो पूरे दुनिया में वो फैलता है, पूरे दुनिया ऐसा नहीं कि पूरे भारत में वो फैलता है। आप अगर उत्तर प्रदेश में हैं, आपका व्यवसाय बहुत अच्छा चल रहा है, आप साइबर सिक्योरिटी में आपने एक कंपनी खोल दी है, बहुत बढ़िया चल रहा है, तो भारत सरकार आपसे मदद तो ले ही सकती है ना भाई, कि भाई ये काम करो, आप, आप आओ, आप, आप हमारे डिपार्टमेंट में आओ और आप पूरे इंडिया को आप चीजें सिखाओ।
ये होता है स्पेशलिस्ट और डोमेन, इसमें आ सकते हैं। रही बात अब जो हमारा सेकंड एआरसी रिपोर्ट है, सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट में दोस्तों ये साफ कहा गया है कि Lateral Entry भारत सरकार के लिए आवश्यक है, जरूरी है। हाँ, उसका प्रोसेस होना चाहिए, एक फेयर प्रोसेस होना चाहिए, अपना होगा, लेकिन Lateral Entry लाई जाए, lateral entry is good. Sectoral group of secretaries यानी कि SGoS, Sectoral Group of Secretaries, ये सीनियर जो भारत सरकार में सीनियर ग्रुप के जो सेक्रेटरीज हैं, मतलब कि ऊपर से हम आएंगे, है ना, उनका एक ग्रुप बना हुआ है, उनका एक समूह बना हुआ है। उन्होंने कहा कि Lateral Entry आनी चाहिए, होनी चाहिए, क्योंकि इसका एग्जाम्पल हमने साफ देख लिया है। पीछे अभी देखा एग्जाम्पल मोंटेक सिंह अहलूवालिया और न जाने कौन-कौन कितना योगदान कर रखे हैं, ठीक है। तो आपको बात समझ में आ रही होगी थोड़ी सी कि, अ, कितना इंपॉर्टेंट है ये प्रोसेस का होना, ठीक है। NITI Aayog ने भी 2017 में मोदी जी के गवर्नमेंट के टाइम पे कर रखा है कि भाई Lateral Entry जो है वो आवश्यक है, जरूरी है, ठीक। अब आप कहेंगे कि मोदी हैं तो मुमकिन है मोदी जी ऐसा कर रहे हैं, और ऐसा बिल्कुल नहीं है, मोदी जी ऐसा बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। ये लोग जो हैं, ये, अ, राकेश मोहन जी, बिमल जलान जी, अ, विजय केलकर जी, मनमोहन जी और मोंटेक सिंह अहलूवालिया, ये लोग कांग्रेस के टाइम पे थे, नाइनटीन उससे पहले कांग्रेस के टाइम पे ये लोग अपॉइंट हुए थे, ठीक है। रही बात इनकी, अ, रस्सी मोदी, अ, एनडीडीबी चेयरपर्सन, ये लोग उस टाइम पे थे। आई बात समझ में? अब जो मैं बता रहा हूं वो ये है कि अब इस प्रोसेस को इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया गया है। गवर्नमेंट अब ये समझ गई है कि भाई हम किसी भी प्राइवेट व्यक्ति को उठा के हम नहीं बना सकते हैं, जो कि इनके केस में हुआ था। कांग्रेस ने इनको, जैसे ये टाटा स्टील छोड़े, एक, अ, रिटायर हुए तो चेयरपर्सन बन गए थे इंडियन एयरलाइंस के, वो चीज नहीं होगी, एक प्रॉपर स्ट्रीमलाइन चैनल फॉर्म होगा, ठीक। अच्छा, दूसरी चीज ये है, इसमें रिजर्वेशन नहीं है। अभी जो आपने न्यूज भी सुनी है कि भाई 31 लोगों का, अ, Lateral Entry के थ्रू हुआ है, 31, ठीक है, इसमें रिजर्वेशन नहीं है, no reservation, this is purely, purely on domain expertise. आई बात समझ में? Purely on domain expertise, no reservation. साफ साफ ये बात खारिज की जा रही है।
आई बात समझ में? कोई रिजर्वेशन नहीं है, ट्रस्ट मी। आप डेटा पढ़ सकते हैं, आप, अ, फाइल रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं। 31 के 31 लोग, और ना ही ये जो पुराने लोग हमने देखे हैं अभी Lateral Entry के थ्रू आए हैं, वो लोग वो भी रिजर्वेशन के थ्रू नहीं आए हैं। अपने ताकत से, अपने बुद्धि बलबूते से, अपने एक्सपीरियंसेस से, अपने हुनर से, अपने अचीवमेंट से आए हैं। ऑलराइट, तो रिजर्वेशन की बात खत्म हो गई यहां पर, जो कमेंट कर रहे थे हमारे एस्पिरेंट्स, ठीक है। ये देखिए, ये मैंने एक, अ, सैंपल कर रखा है हायरार्की, ठीक है। सो यहां से शुरू होता है आपका under secretary, deputy secretary, director, joint secretary, additional secretary, secretary, cabinet secretary, ठीक है। ये आपका, अ, मतलब एक IAS ऑफिसर जो है वो अपने क्षेत्र में एज ए डीएम पोस्ट होता है। तो डीएम पोस्ट होने के लगभग 10 से 15 साल बाद वो इस सेक्रेटरी लेवल में आता है और किसी भी डिपार्टमेंट का हो सकता है। अब 15 साल बाद ये बनेगा अंडर सेक्रेटरी, उसके बाद 3 साल बाद डेप्यूटी सेक्रेटरी, फिर 4 साल बाद, फिर 4 साल बाद, फिर 5 साल बाद, कुल मिला के एक डीएम अगर वो यंग है, अगर वो 25-24 से पहले का है, तो यहां तक पहुंच सकते हैं वो कैबिनेट सेक्रेटरी बहुत आसानी से, क्योंकि प्रमोशन होते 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 लगभग 25 साल लग जाएंगे आपको कैबिनेट सेक्रेटरी बनते बनते। समझ रहे हो आप? तो सबसे बड़ी बात, जो एस्पिरेंट अभी ये कह रहे हैं कि हमारा हक मार लिए हैं या फिर, आ, हमारा एग्जाम है, इतने मेहनत हम कर रहे हैं, यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपका हक नहीं मारा जा रहा है, आपका हक नहीं मारा जा रहा है। अब वो क्यों नहीं मारा जा रहा मैं आपको बताता हूं। ये देखिए गवर्नमेंट का क्या स्टैंड है, अभी मैंने बताया। गवर्नमेंट ने कहा वी वांट एक्सपर्ट्स, हमें एक्सपर्ट्स चाहिए, डोमेन एक्सपर्ट्स चाहिए, एंड साफ सीधी बात है, ठीक है, क्योंकि हमें भारत को 2047 तक विश्वगुरु बनाना है भाई, सॉलिड इकोनॉमी बनानी है, ठीक है। लेकिन too much posts are vacant. अब आप जैसे लोग होंगे वो कहेंगे कि अगर ढेर सारे पोस्ट खाली हैं तो भैया पोस्ट बढ़ाओ ना, क्यों नहीं बढ़ा रहे हो? 2023 में जो IAS की पोस्ट है उसको बढ़ा के 500 कर दो, उससे क्या होगा? अब देखिए, जैसा मैंने आपको यहां बताया, फॉर एग्जाम्पल मोदी गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट जो है हमारे 2023 के 2023 के जो IAS के पोस्ट हैं, चलिए बढ़ा लीजिए 500 कर दिए, ठीक, 500 पोस्ट हो गई, आप खुश हो गए, आप खुश हो गए। लेकिन आपको कम से कम 20 साल लगेंगे, 20 इयर्स लगेंगे आपको क्या करने में, एक सेक्रेटरी वाली पोस्ट पे जाने में। चलिए मान लीजिए आपका गुडविल बहुत अच्छा है, सोर्स बहुत अच्छा है, बहुत जुगाड़ पानी है, 20 साल में आप सेक्रेटरी बन गए, है ना, 25 साल में बन गए, 22 साल में बन गए। आप समझ रहे हैं, आज अगर सरकार 500 पोस्ट निकालेगी तो आज से 20 साल बाद जाके ये category secretary, under secretary, deputy secretary, फिर जाके चीफ सेक्रेटरी आगे बनेगी 2045 के बाद। आई बात समझ में? कुछ घूम जा रहा है, अब कुछ क्लियर हो रहा है। तो अगर सरकार आज करती है तो भविष्य के कम से कम 20 साल बाद प्रॉब्लम नहीं आएगी। यही चीज सरकार यहां कह रही है कि हमें तो अभी चाहिए ना, हमें तो अभी चाहिए, अभी कहां से लाएं। ये गलती नाइंटीज में हुई थी, ये गलती नाइंटीज में हुई थी जहां पे IAS की जो पोस्ट है वो बहुत कम निकाली थी और आज हमें वैकेंसी फिल करनी पड़ रही है। कहां पर? इस वाले एरिया में, under secretary, deputy secretary, director, joint secretary, ये सेक्रेटरी, यहां पे दिक्कत हो रही है। नाइंटीज में लोगों ने क्या, सरकार ने बहुत कम, नाइनटीन नाइंटीज में वैकेंसी ही बहुत कम निकाली थी, तो आज जाके 2023 में पदें बहुत खाली हैं इनकी, इनकी और इनकी। आप अभी एग्जाम क्रैक करके डीएम बन जाएंगे तो डायरेक्ट यहां नहीं ना पहुंच जाएंगे अगले 2-3 साल में, इसकी पोस्ट खाली है, आप ये समझिए, ठीक है। तो आपका कंपटीशन यहां अभी नहीं है, ये जो काम चल रहा है बहुत अच्छा काम चल रहा है, आपका कंपटीशन तो वो है जो असली है, CivilServices का है, ठीक है। और आपको ही मदद मिलेगी और आपके फैमिली को, आपके मतलब भारत को मदद मिलेगी इवेंचुअली आगे जाके। तो आई बात समझ में कि क्यों इंपॉर्टेंट है। We want domain experts, we want vacant, क्या है, वेकेंट पोस्ट को हमें भरना है, इस वजह से। आई बात समझ में? ये सारी की सारी जो डिटेल मैंने बताई है। दूसरी चीज, अब इसमें की टेकअवेज क्या है, सॉल्यूशन क्या है। देखिए मैंने बहुत ऊपर ऊपर से मैं बहुत गया हूं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि मुझे अब पता है कि आप बहुत डिटेल में सुनना बहुत ज़्यादा पसंद भी नहीं करेंगे, लेकिन जो बेसिक मुद्दा था वो मैंने आपके साथ शेयर किया है कि क्या था क्या नहीं है, ऊपर ही ऊपरी का मुद्दा। आ, मैंने आपको ये भी नहीं बताया है कि भाई कब से शुरू हुआ, क्या डेट वेट, नहीं, ये एक बेसिक फिलोसॉफिकल बात हो रही है, ये नीड है, ये चाहिए, ठीक। की टेकअवेज और सॉल्यूशन क्या है, ये सबसे गहरा मुद्दा है और सॉल्यूशन इसका ये है कि गवर्नमेंट जो है LateRENTRY करे, ठीक है, डोमेन एक्सपर्ट, चाहे वो फॉरेस्ट के डिपार्टमेंट में हो, चाहे वो क्लाइमेट डिपार्टमेंट में हो, या फिर टेक्नोलॉजी हो, साइंस हो, एनी LateREntry करे, लेकिन इसका जो तरीका है वो फेयर होना चाहिए, इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो सबके साथ शेयर होनी चाहिए। आई बात समझ में? ठीक है। और अब भी फ्यूचर के पर्सपेक्टिव को देखते हुए हमें IAS की जो सीट है उसको बढ़ानी चाहिए, इंक्रीज करनी चाहिए, क्योंकि हम अपने पास्ट के मिस्टेक से ये सीख सकते हैं कि हम नाइन्टीज में सीट्स नहीं बढ़ाई गई थी, उस वजह से हम आज परेशान हो रहे हैं क्योंकि हमारे पास सीट्स नहीं है सेक्रेटरी लेवल के पोस्ट को भरने के लिए। LateREntry एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, उसके थ्रू हम भर सकते हैं और इसका जो चुनाव है फेयर और एलिजिबिलिटी के साथ होना चाहिए, फेयरनेस के साथ बिल्कुल होना चाहिए, और IAS की जो सीट है उसको बढ़ानी चाहिए। अब बताइए आपका क्या वो है, प्रक्रिया है, प्रतिक्रिया है, मुझे कमेंट करके आप बता दीजिएगा, ठीक है। साथ ही साथ CivilServices की तैयारी चल रही है आपकी तो शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये CivilServices डे पर UPSC का जो बैच है वो काफी अफोर्डेबल हो गया है आप ही लोगों के लिए। इसी चक्कर में हमने ये बैच भी निकाला भाई। ये महापैक ट्रिपल नाइन, नाइन का है, seven triple nine one seven four nine, ये UPSC cse का फाउंडेशन बैच है। और आपको कोई कोड अगर नहीं पता तो आप सिंपली जय जय हिंद लगा दीजिए, जे ए आई जय हिंद, ये सामूहिक कोड है और सबसे ज्यादा डिस्काउंट इस पे मिलता है, 80% से भी ज्यादा डिस्काउंट है किसी पे भी, इस पे चाहे इस पे चाहे इस पे। आई बात समझ में? तो उम्मीद है आपको चीजें समझ में आई होंगी। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, हम फिर से आपको एक होलिस्टिकली चीजों को लेके आपको समझा देंगे, ठीक है। तब तक बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद साथियों।